Good morning students of class five. आज मैं आप लोगों को संस्कृत का पाठ बारह पढ़ाने जा रहा हूँ, जिसमें आपको मैं विशेषण के बारे में आज बताऊंगा। देखिए, विशेषण परिचय, इंट्रोडक्शन टू एडजेक्टिव्स, यानी विशेषण के बारे में। अब जैसा कि आप देख रहे हैं, आपके पुस्तक में समझाया गया है, संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं, जिसको इंग्लिश में एडजेक्टिव, विशेषण जिसको इंग्लिश में एडजेक्टिव बोला जाता है। तो आपको याद रखना है, विशेषण किसे कहते हैं, तो बताइएगा, संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। इसके बाद है, जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाई जा रही हो उसे विशेष्य कहते हैं। अब मतलब वहाँ पे जिस वाक्य में जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाई जा रही हो उस संज्ञा या सर्वनाम को उस, आ, क्या कहेंगे, विशेष्य कहेंगे। अब आइए, विशेषण अपने विशेष्य के लिंग और वचन के अनुसार बदलते हैं। मतलब विशेषण का जो है वह बदलाव तब होता है जब विशेष्य के लिंग या वचन में अंतर होगा, तब उसका जो है विशेषण का भी जो है लिंग जो है मतलब वो वचन जो है वो बदल जाता है। अब जैसा कि आप इसमें देख रहे हैं, दिया गया दीर्घ खड़ग, दीर्घ, दीर्घ का अर्थ होता है लंबा या बड़ा कह सकते हैं। तो दीर्घ खड़ग यानी लंबा तलवार। उसके बाद है कृशा बाला, कृशा, कृशा का मतलब होता है दुबली, तो दुबली लड़की। इसके बाद है शोभनम पाटलम अर्थात सुंदर गुलाब। आइए अब देखते हैं, भारतम विशालः देशः अस्ति अर्थात भारत विशालः देशः अस्ति यानी विशाल देश है या बड़ा देश है। हिमालयः विंध्यः च विशालौ पर्वतौ स्तः, हिमालय और विंध्य विशाल पर्वत हैं। एते विशालाः गजाः सन्ति, एते, एते अर्थात ये दो, विशालाः यानी बड़े, गजाः सन्ति अर्थात हाथी हैं। तिहारः विशाला कारा अस्ति, तिहार बड़ा जेल है। इमे विशाले नौके स्तः, ये दो बड़े नौकाएं हैं। इमाः विशालाः कक्षाः सन्ति, ये सब बड़े या फिर विशाल कक्षाः सन्ति अर्थात कक्षाएं हैं।
इदम विशालम यानम अस्ति, अर्थात यह विशाल यानम अर्थात गाड़ी है। दिल्ली काशी च विशाले नगरे स्तः, दिल्ली और काशी विशाल नगर हैं। इमानी विशालानि भवनानि सन्ति, अर्थात ये सब विशाल भवन हैं। अब देखिए, पढ़ें और समझें, जैसा कि यहाँ पे बताया गया है, पढ़ें और समझें। औकारांत पुल्लिंग विशेषणों के रूप औकारांत पुल्लिंग शब्दों के समान चलते हैं। औकारांत पुल्लिंग विशेषण जो होगा उसका जो रूप है औकारांत पुल्लिंग शब्दों के समान चलते हैं। जैसे दिया गया है चतुरः, इसी का द्विवचन में चतुरौ, बहुवचन में बनाएंगे चतुराह। आगे आइए, अब जैसा कि आपके पुस्तक में दिया गया है औकारांत आकारांत स्त्रीलिंग विशेषणों के रूप आकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के समान चलते हैं। अब जैसे आकारांत अगर होगा चतुरा, इसका द्विवचन चतुरे और बहुवचन चतुराह। फिर है औकारांत नपुंसक लिंग विशेषणों के रूप औकारांत नपुंसक लिंग शब्दों के समान चलते हैं। जैसे चतुरम एक वचन हो गया, चतुरे द्विवचन हो गया और चतुरानी ये बहुवचन हो गया। अब यहाँ पे कुछ विशेषण शब्द है और उसका अर्थ वो मैं आपको पढ़ के बता रहा हूँ, इसे आप ध्यान से सुनिए और फिर इसे याद कीजिएगा। अब जैसा कि लिखा हुआ है भद्र, जिसका अर्थ होता है अच्छा या फिर भला। अब है उत्तम अर्थात उत्तम। अधम या फिर दुष्ट, जिसका अर्थ होता है बुरा या फिर दुष्ट। श्रेष्ठ, जिसका अर्थ कहिएगा श्रेष्ठ। पवित्र, इसका अर्थ पवित्र। अज्ञ, अज्ञ का मतलब होता है मूर्ख। विज्ञ यानी विद्वान। विशाल, विशाल का अर्थ होता है बड़ा या फिर विशाल। शीतल, शीतल का अर्थ होता है शीतल। निर्मल, निर्मल का अर्थ होगा स्वच्छ। मधुर, मधुर का अर्थ होता है मीठा। अब है सुरभित अर्थात सुगंधित। फिर है मनोहर या फिर शोभन मतलब सुंदर। श्वेत यानी सफेद या उजला। श्याम या फिर कृष्ण, जिसका अर्थ होता है काला। अब है शीत, जिसका अर्थ होता है ठंडा। उष्ण यानी गर्म। सुशील, सुशील। चपल यानी चंचल। गोल, गोल का अर्थ होता है गोल। दीर्घ यानी लंबा। कृश यानी दुबला। उसके बाद है स्थूल, स्थूल का मतलब होता है मोटा। फिर है पावन यानी पवित्र।
अब यहाँ पर कुछ अभ्यास दिया गया है, मैं आपको इसमें इसका जो है हल भी आपको मैं करके बता रहा हूँ। आप लोग इसे ध्यान से सुनिए, यदि हो सके तो आप अपने पाठ्य पुस्तक में जो है आप इसे पूरा भी कर सकते हैं। देखिए, दिए गए विशेषणों के उचित रूपों से रिक्त स्थानों को भरें। यहाँ पे कुछ विशेषण शब्द दिया गया, उससे आपको रिक्त स्थानों को भरना है। अब जैसे क्वेश्चन नंबर क में प्रश्न संख्या को आप देख रहे हैं, जलम पतति निर्मल से बनाना है, तो जलम पतति इसमें लिखेंगे निर्मलम जलम पतति। उसके बाद है एतौ पुरुषौ स्तः, तो भद्र से बनाना होगा, यानी एतौ भद्रौ पुरुषौ स्तः। अब है कन्याः नृत्यन्ते, तो क्या लिखेंगे? शोभनाः कन्याः नृत्यन्ते। अब है छात्रा वदति, तो चतुरा छात्रा वदति। अब है एषः सरोवरः अस्ति, एषः विशालः सरोवरः अस्ति। ओके, चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे प्रश्न संख्या दो में मिलान करें। अब जैसे देखिए यहाँ पे मनोहरानी, आपको एक तरफ जो है विशेषण दिया गया और एक तरफ संज्ञा है, तो आपको सही विशेषण के साथ सही संज्ञा शब्द को मिलान करना है। अब जैसे मनोहरानी, तो मनोहरानी वस्त्राणि, चपलौ चपलौ शशकौ, मधुरे मधुरे फले, दुष्टः दुष्टः शृगालः, अब है श्यामाः श्यामाः कोकिलाः। ओके, चलिए अब आगे ले चलते हैं आपको। सुंदर के उचित रूपों से रिक्त स्थानों को भरें। सुंदर से आपको इस रिक्त स्थान को पूरा करना है। सुंदर यह विशेषण है। अयम सुंदर, जिसका संस्कृत अर्थ मन, आ, इसमें आप आ, मनोहर या फिर शोभन बोल सकते हैं। अयम अयम डैश बालकः अस्ति, तो क्या होगा आप खुद इसमें बताइए। अयम सुंदरः होगा या मनोहरः होगा, बालकः अस्ति, आप उसमें लिख सकते हैं। मनोहरः भी आप दे सकते हैं। अयम बालकः अस्ति, अयम, आप देख रहे हैं, अयम बालकः अस्ति, तो इसमें सुंदर के उचित रूपों से रिक्त स्थानों को भरें, तो अयम डैश बालकः अस्ति, अयम सुंदरम बालकः अस्ति।
हम्म। हाँ सही सुंदरम। सही।
सा पुष्पाणि पश्यन्ति, सा सा पुष्पाणि पश्यन्ति, तो सा क्या लिखेंगे?
सुंदरानी।
सुंदरा पुष्पाणि पश्यन्ते, सा सुंदरा पुष्पाणि पश्यन्ते। तत् उद्यानम अस्ति, तत् उद्यानम अस्ति, तत्
हम्म।
तत् उद्यानम अस्ति। इसमें क्या लिखेंगे?
शोभनम।
सुंदर से सुंदरम अद्या उद्यानम अस्ति, तत् सुंदरम उद्यानम अस्ति।
शोभनम।
अब है एतौ गायकौ गायतः, एतौ सुंदरौ गायकौ गायतः। एते मयूराः नृत्यन्ति, एते सुंदरे मयूराः नृत्यन्ते। आप इसमें मनोहरे भी लिख सकते हैं, शोभने भी लिख सकते हैं, लेकिन सुंदर से भरना है तो आप अगर सुन, सुंदर का ही प्रयोग करते हैं वह भी सही होगा।
अच्छी बात।
आगे अब आप यहाँ देख रहे हैं प्रश्न संख्या चार में निम्नलिखित विशेषणों से वाक्य बनाएँ। उत्तमः, उत्तमः से वाक्य बनाना है तो सः छात्रः उत्तमः अस्ति, सः छात्रः उत्तमः अस्ति। शीतलम तो जलम शीतलम अस्ति। मधुरम फलम मधुरम अस्ति। श्वेताः, देखिए बहुवचन हो गया यहाँ पे, श्वेताः तो श्वेताः हंसाः भ्रमन्ते, श्वेताः हंसाः भ्रमन्ते। सुंदरौ, सुंदरौ से बनाना है, सुंदरौ तो क्या बनाएँगे? एतौ सुंदरौ गायकौ गायतः। चलिए अब मैं आगे आपको ले चलूं। प्रश्न संख्या पांच, निम्नलिखित वाक्यों का अनुवाद करें।
श्यामा कोकिला गायती। श्यामा श्यामा का अर्थ क्या होता है? काला को कहते हैं श्याम, जिसका रंग काला होता है उसी को श्याम बोला जाता है। तो श्यामा कोकिला गायती यानी काली कोयल गाती है। एतत् जलम निर्मलम अस्ति, यह जल निर्मलम अर्थात स्वच्छ है। सुरभितानि पाटलानि विकसन्ति, सुगंधित गुलाब खिलते हैं। श्वेतौ हंसौ भ्रमतः, श्वेतौ हंसौ दो सफेद हंस घूमते हैं। ताः छात्राः उत्तमाः सन्ति, वे सब छात्राएं उत्तम हैं। अब आइए प्रश्न संख्या छः में संस्कृत में अनुवाद करें। आम मीठा है, आम्रम मधुरम अस्ति। जल स्वच्छ है, जलम निर्मलम अस्ति। वह दुष्ट आदमी है, सः दुष्टः नरः अस्ति। मूर्ख बच्चे हंस रहे हैं। अज्ञ, मूर्ख का क्या होता है? अज्ञ। बालाः हसंती। यह विशाल भवन है, एषः विशालः भवनः अस्ति। हो गया। अब देखिए, अभी जो है मैंने आपको पाठ बारह जो है वो विशेषण परिचय, इसके बारे में जो है आपको मैंने अभी बताया और मैंने इसका जो है अभ्यास भी आपको अभी कंप्लीट करवाया है। मैंने आपको बोला था कि अगर हो सके तो आप लोग मेरी आवाज़ को सुन करके आप अपने पुस्तक में जो है उसे कंप्लीट की पूरा कीजिएगा। और वैसे जिन बच्चों का छूट गया होगा मैं उसका जो है पुनः फिर से जो है मैं इसका जो है वो ग्रुप में जो है सॉल्यूशन करके मैं भेज दूंगा। तो अभी जो है आप लोगों ने इस वीडियो को पाठ बारह को जो है इस वीडियो के माध्यम से देखा और सुना। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सारे बच्चे इस वीडियो को जो है देख करके और सुन करके इस पाठ को जो अच्छी तरह से समझ लिए होंगे। Okay, thank you.